अच्छा भाई एक बात बताओ, आप ये जो फोटो शूट कर रहे हो इसमें ये जो स्टैंड लगा है आपका, अब अगर मैं बोलूं कि भाई मुझे ये जो लाइट है बिल्कुल इनके टॉप नॉच से देना, मतलब टॉप से देना है, तो आप इस लाइट को एक बार सेट कीजिए, मैं देखना चाहता हूँ कि इस लाइट से आप कैसे सेट करेंगे।
असिस्टेंट लगेगा सर।
असिस्टेंट लगे, चलिए मैं आपका असिस्टेंट बन जाता हूँ। और मैं यहाँ पे ये जो लाइट है, ठीक है, इस लाइट को मैं चाहता हूँ कि भाई आप यहाँ से एग्जैक्ट इस पोजीशन में मुझे ये लाइट चाहिए ऐसा। अब आप यहाँ से एक इनकी ये फुल लेंथ की फोटो लेके दिखाइए।
नहीं आएगा अम्ब्रेला आ जाएगा सर।
क्यों नहीं आएगा भाई? नहीं, अम्ब्रेला तो ठीक है, लेकिन मेरे ख्याल से ना ये स्टैंड भी आएगा।
हाँ स्टैंड भी आएगा।
तो गाइज कुछ ऐसा ही प्रॉब्लम होता है जब आप एक नॉर्मल स्टैंड के साथ अगर आप अभी तक ऐसी फोटो क्लिक कर रहे हैं, तो आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ कुछ कमाल का स्टैंड जिससे आप अपने फोटोशूट को एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जा सकते हैं। दूसरी बात यह है कि ये जो स्टैंड है जिसको मैं अभी आपको शो करूंगा वो दिखने में भी बहुत कमाल है और ईजी कैरिंग है, यानी कि आप उसे फोल्ड करके किसी भी जगह आसानी से लेके जा सकते हैं। तो आइए देखते हैं लेटेस्ट स्टैंड। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये Digitek का सी टाइप स्टैंड। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप कोई भी नॉर्मल स्टैंड जब यूज करते हैं तो उस स्टैंड के दो पार्ट होते हैं, एक होता है उसका बेस और एक होता है उसका स्टैंड। तो ये बेस और स्टैंड एक साथ होते हैं, इस कारण से इनको ट्रैवल में लेके जाना थोड़ा सा ज्यादा हेक्टिक हो जाता है। लेकिन अगर मैं अब जो लेटेस्ट स्टैंड आ रहे हैं जिनको हम C-Stand बोलते हैं, तो मैं आपको बता दूंगा कि ये तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं। इसका ये होता है पहला पार्ट, ये होता है दूसरा, एंड तीसरा जो बेस पार्ट है ये। एंड दोस्तों ये इतने मजबूत होते हैं कि <laughs> आप अगर चाहें तो इसमें इस तरीके से चढ़ भी सकते हैं और आप देख सकते हैं कि इसमें चढ़ भी रहा तो भी इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो आप इसे समझ सकते हैं कि ये कितना मजबूत है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं इसको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये पोर्टेबल हो जाता है। तो सबसे पहले मैं इसका अपर पार्ट आपके लिए ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ से इस तरीके से आप इसको ढीला करेंगे एंड आपका ये जो पार्ट है जिसको आप किसी भी एंगल में सेट कर सकते हैं। जैसे जो नॉर्मल स्टैंड होता है उस नॉर्मल स्टैंड में ये फंक्शन नहीं होता कि आप उसको इस तरीके से टिल्ट कर सकते हैं। तो आप देखिए इसका ये जो पार्ट है, अब मैं चाहूं तो यहाँ पे सॉफ्ट बॉक्स लगा सकता हूं और सेंटर से फोटो शूट कर सकता हूं बिना किसी परेशानी के। लेकिन अगर आपको इसे कहीं लेके जाना है तो सिंपल ही है और इसे आपको सिंपल यहाँ से निकाल लेना है। और दोस्तों चूंकि C-Stand जो होता है वो पूरा का पूरा स्टील का होता है तो इसकी मजबूती बहुत कमाल की होती है। ये देखिए इसका पहला पार्ट निकल गया। अब इसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ से इसके इस अटैचमेंट को निकाल सकते हैं। ये अटैचमेंट बिल्कुल अलग से निकल जाता है। तो इसका हर जो पार्ट है उसको आप डी अटैच कर सकते हैं इससे। ये हो गया इसके दो पार्ट। अब आप देखिए इसका जो मेन स्टिक है इसको मैं यहाँ से ढीला करके अगर इस तरीके से निकालना चाहूंगा तो ये इसका ये जो रॉड है ये इस तरीके से निकल जाता है। एंड दोस्तों अगर मैं इसके रॉड की बात करूं तो इसके रॉड की लंबाई काफी है, यानी अगर आप इसको हाइट में देना चाहते हैं, मैंने अभी तक कोई भी ऐसा C-Stand नहीं देखा इसका जो लेंथ है इतना ज्यादा है। मेरे पास और भी स्टैंड है लेकिन मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। इसकी दो खासियत है। एक खासियत है कि इसका जो मेन रॉड है ये काफी लंबा हो जाता है, यानी कि इसकी जो लेंथ है काफी ज्यादा है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए ये कितना लंबा हो जाता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ये मैंने फर्स्ट रॉड खोला एंड इसका सेकंड रॉड खोला और अभी तक मैंने कोई भी C-Stand नहीं देखा है जो इतने हाइट तक जाता है। तो ये तकरीबन देखिए नौ फीट से भी ऊपर इसका हाइट जा रहा है। तो आप खुद देख सकते हैं कि इतना लंबा होने के बाद फिर आप इसको एक नेक्स्ट लेवल पे इससे ऊपर का एक और रॉड को अटैच कर सकते हैं। अब दोस्तों इसकी और एक खासियत है जो मैंने दूसरे C-Stand में मेरे ख्याल से तो नहीं देखी है। दोस्तों इसमें लगा हुआ है एक हाइड्रोलिक। तो यदि आपकी जो लाइट है ये यहाँ से अगर मैं इसको डायरेक्ट छोड़ दूं तो आपकी लाइट को किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं जाता है। इसका जो हाइड्रोलिक सिस्टम है ये आपकी लाइट को नुकसान होने से बिल्कुल अच्छे से बचा लेता है। यहाँ पे देखिए, अगर आपका कोई असिस्टेंट है वो इस तरीके से लाइट को अचानक सडनली छोड़ देता है तो इसका जो हाइड्रोलिक सिस्टम है ये आपके लाइट को नुकसान होने से बचाता है। ये इसकी बहुत अच्छी खूबी मुझे लगी। तो ये जो रॉड है इसे भी आप अलग कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको भी अलग से कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे इसका जो बेस है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये बेस। ये बेस बहुत काम का और बहुत मजबूत ये होता है। इसको मैं सिंपली यहाँ से अगर चाहूँ तो इस तरीके से ऐसा बैंड कर दूं और यहाँ से इसको भी इस तरीके से ऐसा बैंड कर दूं तो ये बेस इतने छोटे से हिस्से में आ जाता है और इसको आप कहीं भी इजीली ट्रेवल करके लेके जा सकते हैं। ये है Digitek के इस C-Stand की खासियत। तो इस तरीके से आप इसको पार्ट पार्ट में डिवाइड करके कहीं भी आसानी से ले जा सकते हैं, चाहे वो इंडोर फोटोग्राफी के लिए हो, चाहे वो आउटडोर फोटोग्राफी के लिए हो, या फिर अगर आप सिनेमैटिक शूट करते हैं तो वहां पर भी आप लाइट को बहुत अच्छे और परफेक्ट एंगल से देने के लिए इस C-Stand का यूज कर सकते हैं। आइए इस C-Stand के साथ मैं एक हैवी सॉफ्ट बॉक्स लगा के आपको दिखाता हूं कि इसको डिफरेंट डिफरेंट एंगल से आप कैसे दे सकते हैं। तो अब गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से C-Stand को लगा दिया है। और मेरे दोस्त, मेरे भाई, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जब इस तरीके के C-Stand का यूज आप अपने स्टूडियो में करते हैं तो आपको ये बेनिफिट होता है कि आप किसी भी एंगल से देखिए, जैसे मैं टॉप एंगल से बटरफ्लाई स्टाइल की लाइट अगर मैं यहाँ पे दे रहा हूँ तो मेरा जो स्टैंड है ये बीच में नहीं आता। तो आप अगर इस तरीके के स्टैंड का यूज करते हैं आप या फिर आप, तो आपके लिए चाहे वो इंडोर हो चाहे वो आउटडोर हो, तो आपको लाइट को एक परफेक्ट प्लेसमेंट देने में काफी आसानी होती है। तो दोस्तों Digitek का ये जो स्टैंड है ये आपके लिए काफी कमाल का है। अब आप एक काम कीजिए, कुछ फोटोज खींचते रहिए, तब तक मैं अपने दोस्तों को यहाँ बताता हूँ। तो हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे कि ये भाई क्लिक कर रहे हैं, वैसे ही अगर आपको अपने स्टूडियो के लिए एक बहुत ही फैंसी और एक बहुत ही स्टेबल स्टैंड की जरूरत है तो इस तरीके का ये C-Stand आप अपने स्टूडियो में या आउटडोर फोटोग्राफी के लिए यूज कर सकते हैं। दोस्तों तो इस स्टैंड की जो कीमत है वो तकरीबन साढ़े छह सात हजार की मार्केट में है और मैं इसका बाय लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर भी क्लिक करके इसे बाय कर सकते हैं। दोस्तों मैंने ये C-Stand ले लिया है, अब आपकी बारी है, आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप किस तरीके का स्टैंड यूज करते हैं और आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होगा एंड हमने इस स्टैंड का सारा डिटेल और इसका पर्टिकुलर यूज आपको बताया। यहाँ पे तोषण हैप्पी है, अब इस स्टैंड के साथ इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब आपको मजा आ रहा है? ओके सो दोस्तों इसी तरीके से आप भी मजे लेते रहिए और आज का ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, keep watching Raja Awasthi signing.